Hello friends, welcome to educated Bharat. आज के वीडियो में हम आपात उपबंध से रिलेटेड टॉप एमसीक्यूज देखने वाले हैं, जो बार बार पूछे गए प्रश्नोत्तर हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं पर विचार किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर है सी, तीन प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं पर विचार किया जा सकता है, जो हमारे संविधान के आर्टिकल 352, 356 और 360 में दिया गया है। देखिए, 352 में दिया गया है राष्ट्रीय आपात, 356 में राष्ट्रपति शासन दिया गया है और 360 में दिया गया है वित्तीय आपात। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो इसका सही आंसर है डी, इनमें से सभी, मतलब राष्ट्रीय आपातकाल, राज्यीय संवैधानिक आपातकाल और वित्तीय आपातकाल, ये तीनों ही प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, अनुच्छेद तीन सौ बावन या आर्टिकल 352 के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है। नेक्स्ट, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किन परिस्थितियों में कर सकता है? तो इसका सही आंसर है डी, इनमें से सभी, मतलब युद्ध के समय, बाह्य आक्रमण के समय और सशस्त्र विद्रोह के समय भी कर सकता है राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति। नेक्स्ट, बाह्य आक्रमण के आधार पर अब तक राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, दो बार राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है बाह्य आक्रमण के आधार पर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आंतरिक अशांति के आधार पर अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, एक बार आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की गई है। नेक्स्ट, देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? तो इसका सही आंसर है ए, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की गई। नेक्स्ट, देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, 3 दिसंबर 1971 को दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रपति ने तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, 26 जून 1975 को राष्ट्रपति ने तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की थी। तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने किस आधार पर की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा तीसरी बार की गई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, डॉक्टर एस राधाकृष्णन राष्ट्रपति थे जब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। द्वितीय राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, बीवी गिरी। बीवी गिरी थे राष्ट्रीय आपातकाल जब दूसरी बार लगाया गया था उस टाइम पे बीवी गिरी राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट, 1975 में तीसरे राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किसने की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, फखरुद्दीन अली अहमद के द्वारा तीसरे राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं, चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 ने अनुच्छेद तीन सौ बावन में किस शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द रखे हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, आंतरिक अशांति की जगह पर सशस्त्र विद्रोह शब्द यूज किया गया। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के समक्ष उसकी स्वीकृति हेतु रखा जाना आवश्यक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, एक माह के अंदर। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि की सीमा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, कोई सीमा नहीं है, मतलब राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम कोई सीमा नहीं है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकते हैं तब, इसका सही आंसर हो जाएगा सी, उन्हें ऐसा करने के लिए केंद्रीय कैबिनेट का लिखित निर्णय प्राप्त हो। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का स्वतः प्रभाव होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 20 व 21 के अंतर्गत प्राप्त मूल अधिकारों को छोड़कर शेष सभी मूल अधिकारों का निलंबन। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय आपातकाल में संविधान की संघीय प्रकृति का क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, वैसी की वैसी ही बनी रहती है। राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में रहता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, राष्ट्रपति के हाथों में। अगर राज्य में आपातकाल लगता है तो उस समय राज्य का शासन राष्ट्रपति के हाथों में आ जाता है।
राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं, तो इसका सही आंसर है डी, ऊपर वर्णित सभी कारणों के आधार पर, हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाहरी आक्रमण के आधार पर और युद्ध के आधार पर राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कर सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपात की घोषणा निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में की जा सकती है? तो इसका सही आंसर है डी, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। संसद के दोनों सदनों को कितने दिनों के अंदर युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण के कारण उत्पन्न आपातकालीन स्थिति की घोषणा करने की मंजूरी देनी चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, एक महीना। ठीक है, एक मंथ मिलता है। नेक्स्ट, युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। तो इसका सही आंसर है ए, एक महीने में संसद द्वारा इसका अनुमोदन होना चाहिए। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, अनुच्छेद 356, यानी कि आर्टिकल 356 के द्वारा राष्ट्रपति शासन राज्यों में लगाया जाता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा किस व्यक्ति के प्रतिवेदन मिलने पर राष्ट्रपति करता है? तो इसका सही आंसर है ए, राज्य के राज्यपाल का प्रतिवेदन मिलने पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। राज्य में राष्ट्रपति शासन से तात्पर्य राज्य में किसके शासन से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, राज्य के राज्यपाल के। नेक्स्ट, राष्ट्रपति द्वारा राज्यों में राष्ट्रपति शासन उद्घोषणा के कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, दो माह के अंदर संसद से परमिशन आवश्यक होती है। नेक्स्ट, किसी राज्य में सामान्यतः किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो सही आंसर है ए, राज्यपाल की परमिशन से उसके उससे परामर्श लेकर ही राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है सी, छः माह की। जो प्रारंभिक अवधि होती है राष्ट्रपति शासन की वो होती है छः माह। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन के लागू हो जाने पर निम्न में से किन कृत्यों के अलावा राज्य प्रशासन के सभी कृत्य संघीय नियंत्रण में आ जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, न्यायिक निर्णयों को छोड़कर बाकी जितने भी कृत्य होते हैं वो सभी संघीय नियंत्रण में आ जाते हैं।
संसद द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, छः माह के लिए। एक बार में छः माह के लिए राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसी परिस्थितियों में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू की जा सकती है? तो इसका सही आंसर होगा बी, तीन वर्ष तक। अधिकतम तीन वर्ष तक लागू किया जा सकता है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा राष्ट्रपति शासन की छः माह की अवधि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बारह माह इसे कर दिया गया है। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, 20 जून 1951 में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, पंजाब में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। अब तक किस राज्य में सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, जम्मू कश्मीर में सबसे ज़्यादा अवधि तक के लिए राष्ट्रपति शासन लागू रहा था। अब तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की गई है? तो इसका सही आंसर है डी, अभी तक नहीं, अभी तक एक बार भी वित्तीय आपात की घोषणा भारत में नहीं की गई है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की उद्घोषणा कर सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, अनुच्छेद 360 या आर्टिकल 360 के द्वारा वित्तीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। दोस्तों यहीं पर हमारे पूरे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस ज़रूर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।